सान्वी शर्मा, आज मैं आपके लिए एक जेनरलाइस रीडिंग लेकर आएं हूँ, जो की साजिटेरियस यानि की धनूराशी वाले लोगों के लिए है, ये एक जेनरलाइस रीडिंग है, हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ पर्शली रेजनेट हो, हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ बिलकुल भी रेजनेट ना हो, अगर आप मेरी रीडिंग से इंफ्लूइंस हैं और किसी परस्नलाइस प्राबलों का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं, तो आप अपनी परस्नलाइस रीडिंग मेरे साथ बुक कर स सकते हैं, ये बुकिंग आप मेरे वाट्टाप के थूँ या फिर मेरी इमेल आइडि के थूँ कर सकते हैं, मेरा वाट्टाप नमबर और इमेल आइडि स्क्रीन पर फ्लाश होंगे, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीस मेरे सब्सक्राइब कर लीजे, और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको ने ने वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें, मेरा एक और चानल भी है, सोल डिवाइन जोनी टारो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस चान को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजे, और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशन मिलती रहें, मेरा एक ने चानल है सोल मिस्टिक टारो, उस चानल पर मैं आपके पार्टनर की करेंट और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशन मिलती रहें, उस चानल की वीडियो के कमेंट सेक्शन में अगर आप अपना कोई क्वेशन ड्रॉप करते हैं, तो हो सकता है मैं आपका क्वेशन पिक आज की इस रीडिंग को आप Sun Rising, Moon Rising या Venus Rising के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, अगर आप इस रीडिंग को अपने Ascendant यानि की लगन के थ्रू देख रहे हैं, तो जो भी आपका Moon Signs Zodic है, उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा for finer details, तो देखते हैं Sagittarius People, September का महीना आपके लिए क्या लेकर आ रहा है, General Energies आप लोगों के लिए किस तरहा की रहने वाली है, Sagittarius People, let's see, ये महीना आपके लिए किस तरहा का रहने वाला है, General Energies किस तरहा की होंगी, Let's see Sagittarius people September का महीना General Energies की टर्मस में आपके लिए किस तरहां का होगा यहां पर Knight of Water का का कार्ड है Page of Earth का का कार्ड है The next card is the Moon का कार्ड है The next card over here is King of Earth का कार्ड है The next card is Ten of Water का कार्ड है 5 of air का कार्ड है 6 of air का कार्ड है and bottom of the deck पर 3 of water का कार्ड है So, Sagittarius people आपकी life का एक नया phase इस महीने से start होगा इस phase में कहें उतार चड़ाव starting में आपको देखने के लिए मिलेंगे लेकिन आपका next phase में enter करना आपके लिए बहुत बड़ी relief लेकर आएगा जिन्दगी के जो भी challenges है वो दीरे दीरे कम होते जाएंगे आप अगर foreign lands travel करना चाहते हैं तो ये महीना उस चीज़ के लिए बहुत अच्छा है अगर आप अपनी transfer expect कर रहे हैं तो ये energy आपको इस महीने में witness करने के लिए मिलेगी तो आपकी जिन्दगी का जो turmoil है वो इस महीने के starting से थोड़ा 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 कम होता जाएगा तो आप एक next cycle की और बढ़ते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं यहाँ पर night of water का card है इस महीने में आपके आसपास romantic energies रहने वाली है हो सकता है आप अपने emotions किसी से व्यक्ट करें यह कोई और person आपके सामने अपना emotional proposal रखे आपकी life में हर एक चीज बहुत ही dramatic तरीके से इस month में होने वाली है so romantic drama कह सकते हैं इसको but जो भी होगा emotions की terms में वो एक अच्छा आपके लिए result लेकर आएगा यहाँ पर 10 of water का card है इस महीने में आप अपनी family के साथ एक बहुत ही अच्छा time spent करते हुए नजर आ रहे हैं आप अपनी family के लिए बहुत कुछ करने वाले हैं आप बहुत ही ज़ादा blessed महसूस यह energies इस महीने में बहुत higher रहेंगी आप अपने siblings के साथ अपने parents के साथ कुछ quality time spent करते हुए भी नजर आ रहे हैं यहाँ पर page of earth का card है इस महीने में आपको कोई proposal मिलने वाला है और यह बहुत ही practical सा proposal होगा हो सकता है कोई job offer हो यह फिर कोई ऐसा proposal जिसको आप बहुत time से अपनी life के अंदर लेकर आना चाहते थे यह proposal आपको सामने से मिलेगा आप इस चीज़ के लिए prepared होंगे बहुत खुशी होगी आपको इस proposal को grab करने में और आपके जंदगी के अंदर यह proposal एक बहुत बड़ा change लेकर आएगा तो यह energies है the next card is the moon का card है इस महिने में moon की energies आपको बहुत ज़दा effect करने वाली है तो full moon, no moon आपको बहुत गहरे terms में effect करेगा आपको अपने intuition की आवाज को follow करना है अपने intuition की आवाज को आप अच्छी तरहां से सुन पाएं उसके लिए आपको थोड़ा time meditate करने की ज़रूरत है illusion की energy से बचना है किसी भी कारण से आपको illusion की energies में enter नहीं करना है choices बनानी कहीं न कहीं आपके लिए difficult होगी कभी आपके अंदर जादा शोर होगा तो कभी आपके बाहर जादा शोर होगा तो आपको शांती का चुनाव करना है चीजों को balance करके आपको चलना होगा तो यह energy है यहां पर the next card is king of earth का card है इस महीने में materialistic terms में आप बहुत ही prosperity की energies को अपनी जिद्गी में experience करने वाले हैं आप बहुत generosity से काम करेंगे आपकी जिन्दगी की luxuries बढ़ती हुई नजर आ रही है आप कुछ नया business या फिर कहीं पर investment ऐसी चीज़ें आप कर सकते हैं आप इस महीने में काफी successful होंगे अपने materialistic चीजों की terms में ये भी बहुत अच्छी energy है आपके लिए लेकिन एक बात का लियाम रखने की जरूरत है इस महीने में आपका कोई करीबी इंसान है जो आपको कहीं न कहीं backstop कर सकता है ये person आपके जीवन के अंदर एक melodrama create करेगा इसलिए कोई भी गलती मत कीजेगा गलती करने से खुद को बचाना है और अपना कोई भी decision बनाने से पहले reassessment की energies के अंदर जाना है past की चीज़ों को compare करके उसके बाद ही कोई decision लीजेगा नहीं तो कोई इंसान आपको backstop कर जाएगा बहुत तकलीफ होगी आपको इस महीने में आपकी life के अंदर आप celebration की energies को experience करने वाले हैं किसी चीज़ में आप बहुत जादा successful होंके उस field में आप celebrate करते हुए नजर आ रहे हैं आपके घर में कोई function हो सकता है मारे इसका कोई function हो सकता है किसी की engagement हो सकती है आप अपने friends के साथ अच्छा time spent करते हुए नजर आ रहे हैं friendships इस महीने में गहरी होती हुई नजर आ रहे हैं तो इस महीने की overall energy बहुत अच्छी है थोड़े से precautions हैं अगर उन precautions को follow करेंगे तो जिन्दगी के अंदर बहुत कुछ आप इस month में start भी कर पाएंगे और achievement ये energies की तरफ को आप बढ़ भी पाएंगे so I hope आपको आपकी general energies clear हो गई होंगी Sagittarius people अब हम देखते हैं ये महीना आपके love life के लिए किस तरह का रहने वाला है Sagittarius people ये महीना आपकी love life के लिए किस तरह का होंगा अपने love life में आपकी changes experience करने वाले है September का महीना आपकी love life के लिए क्या लेकर आ रहा है September का महीना आपकी love life के लिए क्या लेकर आ रहा है तो पहला card यहाँ पर 10 of earth का card है The next card is Ace of air का card है The next card over here is 6 of water का card है The next card is 9 of water का card है The next card over here is Queen of air का card है The next card is 3 of earth का card है Queen of fire का card है and bottom of the deck पर Ace of water का card है So Sagittarius people पहले हम उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो अपने partner के साथ no contact zone में है देखिए इस महीने आपको अपने इस रिष्टे के रिगार्ड में एक अपनी direction चेंज करने की जरूरत है आपका जो सोच का तरीका है उसे बदलने की जरूरत है अगर intelligently नई direction चूज करेंगे अपने इस रिष्टे को ठीक करने के लिए तो definitely आप दोनों के बीच में reunion की energies को आप experience कर पाएंगे अपने रिष्टे को ठीक करने के लिए आपको किसी third person के सहारे की जरूरत पड़ेगी और इसी terms में आपको decision बनाना है आपके रिष्टे के regard में क्या blockages आप experience कर रहे हैं ये आप बहतर चानते हैं तो किस तरीके का आपको अपने relationship के लिए एक mediator चाहिए इस चीज की guidance आपको इस महीने में मिलेगी उस person की help लीचेगा आप दूनों के रिष्टे का charge आप अपने हाथ में ले पाएंगे और अगर ये charge आपके हाथ में आ गया तो इस रिष्टे को आप बहुत अच्छे से ठीक भी कर पाएंगे अपने partner को अपने जीवन के अंदर वाफ़िस भी लाँ पाएंगे effective action लेने का वक्त ये आपका है इस महीने में आपको आपके partner की यार बहुत जादा सताने वाली है आप अपने partner को बहुत जादा miss करने वाले है आपके सभी सपने साकार हो सकते हैं सिरफ एक इस decision बनाने से guidance जैसे ही मिलती है या किसी से guidance लेने की कोशिश कीजेगा guidance जैसे ही मिलेगी आपको उस according act कीजेगा और किसी तीसरे person की मदद से आपका ये relationship आप अपने according ठीक कर पाएंगे और आप दोनों इस महीने में union की energies में enter कर सकते हैं उस चीज़ की भी energy यहाँ पर बनी हुई है आपके जो भी सपने हैं अपने इस relationship के regard में वो पूरे होते हुए इस महीने में नजर आ रहे हैं इस महीने में आपको मौका मिलेगा कि आप अपने emotions को दुबारा से जी पाएं अब आप उस मौके को grab करेंगे कि नहीं करेंगे वो entirely आपके उपर depend करता है वो choices आपकी हैं कि आप किसी person की मदद लेते हैं या नहीं अगर direction change नहीं करेंगे तो union की energies ऐसे ही आपकी life में चलने नहीं वाली हैं यह directional change के साथ ही यह energies आपकी life के अंदर चलेंगे तेखें जो भी guidance आपके relationship के regard में इस महीने में आपको मिलती है उसको follow जरूर कीचेगा तो अब हम बात करेंगे जो लोग अपने partner के साथ communication zone में हैं जो अपने partner से बात चीट करते हैं लेकिन कुछ complication है या जिन्दगी में अपने relationship के बारे में ही जानना चाहते हैं तो इस महीने में आपका जो relationship है वो अच्छा रहेगा आपके partner आपको बहुत ही जादा homely महसूस करवाएंगे आप बहुत ही जादा comfort zone में रहने वाले हैं आपके partner आपके सभी dreams पूरेंख रहेंगे आप emotionally उनके साथ खुश रहेंगे लेकिन financial तोर पर किसी के साथ interference हो सकती है मतलब financially आप दूनों के बीच में कोई third party आ सकती है जो future में आपको negative results दे सकती है इस महीने में ही इस चीज़ के negative results नहीं आएंगे लेकिन आपके partner की तरफ से उनके finances में interfere करते हुए किसी का आप दोनों के relationship में आने के chances इस महीने में ज़ादा है overall emotional balance रहेगा relationship बहुत अच्छा रहने वाला है लेकिन ये interference इस महीने से ही शुरू हो जाएगी तो थोड़ा सा ध्यान रखेगा अपने partner से regularly पूछते रहेगा कि उनके जीवन में कोई person new आया है या business में उन्होंने किसी के साथ कोई partnership की है या किसी के साथ नए तरीके से कोई deal कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा idea लगता रहेगा जो आप दोनों के relationship में interfere कर सकता है उस person को time से आप दोनों के बीच में आने से रोक दीचेगा otherwise in future problem हो सकते हैं इस महीने में कोई such problem नहीं होने वाली है अब ही हम बात करते हैं जो लोग single है Sagittarius people इस महीने में आपकी working place पे आपको कोई नया person मिलेगा उस person के साथ आप अपने ambitions को share करेंगे और धीरे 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 ये रिष्टा emotional होता जाएगा अभी इस relationship में emotionally कुछ नहीं होने वाला है starting में आप बहुत ज़्यादा practical बाते करेंगे आपके partner जो आपको मिलेंगे वो आपके साथ बहुत practical बाते करेंगे लेकिन ये person ऐसे होंगे जिनके साथ आप उपने dreams को share कर सकते हैं और मैंने partner इसी वचे से कहा है क्योंकि मुझे future में इस टीस की बहुत ज़ादा surety नजर आ रही है कि ये person आपके partner ही बनेंगे लेकिन इस महीने में ना तो आप उन्हें commitment देते कोई नजर आ रहे है ना उनकी side से आपको कोई ऐसी commitment मिलती हुई नजर आ रही है okay so I hope आपको ये भी energy clear हो गई होगी Sagittarius people अब हम देखते हैं ये महीना आपके business के लिए आपके career के लिए आपके finances के लिए किस तरह का रहने वाला है ये महीना आपके business के लिए आपके career के लिए आपके finances के लिए किस तरह का होगा Sagittarius people let's see ये महीना आपके business के लिए आपके career के लिए आपके finances के लिए किस तरह का रहने वाला है तो पहला card यहाँ पर queen of fire ka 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 energies के अंदर three of cups की energies निकल कर आई थी मुझे ये नहीं लगा था कि आपके heart sphere में third party interference होगी इसलिए मैंने ये बात वहाँ पर नहीं कही थी लेकिन जाहसे कि मैंने आपके love life की energy चेकी है उसमें भी third party interference निकल कर आई है और यहाँ पर भी कही न कही तीसरी कोई party है जिसे आपके finances से problem रहने वाली है इस महीने में आपके finances improve होंगे आपके business में आपके career में आप अच्छा करते हुए नजर आ रहे हैं कुछ direction change होगी हो सकता है कि आप अपनी job change करें हो सकता है आपके business के अंदर आप कुछ नया start करें कुछ effective steps आप अपने career के regard में लेने वाले हैं कुछ ऐसे decisions जो बहुत hard होंगे लेकिन आपके लिए लेने जरूरी है आप इस बात को समझ पाएंगे इस महीने में आपका balance जो है starting में आपको थोड़ा सा डगमगाता हुआ नजर आएगा लेकिन आप patient रहेंगे अपने business के regard में अपने job के regard में अपने career के regard में और आप abundance की energies को enjoy कर पाएंगे abundance की energies में आप enter करने वाले हैं the reason is that आपकी choice जो होगी उसमें बहुत सारे लोग ऐसे होंगे आपके घर के आपके आस पास के लोग जो उस चीज में आपका साथ नहीं दे रहे होंगे उन्हें लग रहा होगा कि आप जो choice बना रहे हैं वो गलत है लेकिन आप अपने intuition के according choice बनाएंगे और वो choice आपकी सही होगी एक proposal होगा जिसे आप grab करने वाले हो सकता है एक risky proposal हो जिसे आप अपने intuition के basis पर grab करेंगे और वो चीज आपको success देने वाली है इस महीने में कोई तीसरा person है जो बहुत ही close है आपके हो सकते आपका कोई close friend हो जिसे आपकी success से बहुत जादा problem होगी उस person के according अपनी life के decisions मत बनाएएगा वो person आपको backstab कर सकता है इस बात का ध्यान रखेगा अगर आप backstabbing की energy से बचना चाहते हैं तो आपको इस person की energy को अपनी energies के उपर हावी नहीं होने देना है इस बात का ध्यान रखेगा ठीके यहाँ पर ego का card भी है आपको आप अपनी life के अंदर success की energies को experience करने वाले हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप किसी को नीचा दिखाने की कोशिश करें इस बात का ध्यान रखेगा आपको बिल्कुल भी ego में operate नहीं करना है अगर past में किसी person ने आपको financially किसी तरीके से तंग किया था तो उस person को भी नीचा दिखाने के कोशिश मत कीचेगा otherwise future में dip की energies के लिए तयार हो जाएगा ओके इन energies से आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और energies अच्छी है लेकिन किसी के उपर भी आख बंद करके भरोसा नहीं करना है इस बात का बहुत बहुत गहरा ध्यान रखना है आपको ओके तो अब हम देखते हैं कि आपकी health किस तरहा की होगी Sagittarius people इस महीने में आपकी health किस तरहा की रहने वाली है So Sagittarius people इस महीने में आपकी health किस तरहां की रहेगी Let's see that तो पहला card यहां पर Knight of Water का card है The next card is Four of Earth का card है The next card is Page of Air का card है And bottom of the deck पर King of Fire का card है देखिए help को आपकी अच्छी रहने वाली है लेकिन किसी भी चीज को नजर अंदास मत कीजेगो हो सकता है कि कोई छोटी मोटी problem हो आपको लगेगा कि यह problem ऐसे ही solve हो जाएगी ऐसा मत कीजेगा Because उस चीज को बड़ा होते time नहीं लगेगा और वो चीज आपको negative result भी दे सकती है तो health को लेकर थोड़ा cautious रहने की ज़रूरत है अपने तौर तरीकों में थोड़ा बदलाव लाने की ज़रूरत है अपने diet को change करने की आपको ज़रूरत है अपने routine को, अपनी health routine को change करने की थोड़ी सी ज़रूरत है आपको उससे आपकी health improve हो सकती है जो चीजें या कोई ऐसी बिमारी है जिसके आप rose medicine लेते हैं उससे आप इस महीने में निकल सकते हैं उस चीज को आप control कर सकते हैं तो control करने के लिए कुछ effective steps लेने ज़रूरी है अपनी life में health बहुत important होती है जिन्दगी के अंदर सब कुछ चलता रहता है लेकिन जैसे ही health खराब होती है सब चीजें रुक जाती है इस बात का भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है ऐसा नहों कि health को आप neglect करें और कहीं न कहीं सब कुछ अच्छा होते हुए भी आपकी health खराब हो जाए ठीक है काम करना है बहुत अच्छी बात है emotions की terms में सब कुछ ठीक चल रहा है अच्छी बात है लेकिन इसमें health को ignore नहीं करना है overburden होकर कोई भी काम नहीं करना है ओके so I hope आपको आपके health के regard में भी energies clear हो गई होंगी अब हम देखते हैं ये महीना आपके future investment और housing के लिए किस तरह का रहने वाला है ये महीना आपके future investment और housing के लिए किस तरह का होगा ये महीना आपके future investment और housing के लिए किस तरह का रहने वाला है so पहला card यहाँ पर the lovers का card है the next card is 10 of air का card है the next card is 248 का card है यहाँ पर 7 of earth का card है The next card is 5 of fire का card है The next card is 2 of fire का card है The next card is queen of earth का card है And bottom of the deck पर 6 of earth का card है So, Sagittarius people इस महीने में आप investment की terms में एक दोराहे पर आकर खड़े हो जाएंगे आपके बस दूर options होंगे एक तो आप long term का investment कर सकते हैं एक आप short term investment कर सकते हैं अब आपको ऐसा लगेगा कि short term investment कर लेना जादा अच्छा है क्योंकि उस चीज में risk कम होगा लेकिन ये चीज आपको गलत लग रही होगी ठीक है आपको short term investment बिलकुल भी नहीं करनी है अगर investment इस महीने में करना चाहते हैं तो long term investment कीचेगा किसी भी third party को बीच में include करके आपको investment नहीं करनी है नहीं तो उस person के साथ आपका लडाई चगड़ा हो जाएगा किसी के साथ partnership में कोई भी investment नहीं करनी है उस case में भी लडाई चगड़ा होने के पूरे chances है आप इस महीने में land ले सकते हैं property कोई भी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं shop लेना चाहते हैं ले सकते हैं garage लेना चाहते हैं ले सकते हैं flat house जो भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं independently आपको लेना है किसी के साथ partnership में नहीं लेना है partnership में जो भी चीज़ आप plan करेंगे उसमें लड़ाई चगड़ा होगा ही होगा और जितनी long term investment करेंगे उतना ही जादा आपको positive result अपने जीवन में देखने को मिलेगा वो चीज उतनी ही आपको फलेगी अगर आप long term के terms में सोच कर investment करते हैं okay so Sagittarius people short term investment करेंगे सारा पैसा डूप जाएगा इस बात का ध्यान रखेगा so I hope Sagittarius people आपको ये energy clear हो गई होगी अब हम देखते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं competitive की तयारी कर रहे हैं आपके लिए ये महीना किस तरह का रहने वाला है Sagittarius people जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं competitive की तयारी कर रहे हैं आपके लिए ये महीना किस तरह का होगा Sagittarius people जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं competitive की तयारी कर रहे हैं आपके लिए ये महीना किस तरह का रहने वाला है 7 of fire का card है, knight of water का card है, king of earth का card है, knight of fire का card है, 8 of fire का card है, 8 of water का card है, 4 of earth का card है and bottom of the deck 9 of water का card है so जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं promotional exams की तयारी कर रहे हैं सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहती है जो लोग promotional exams की तयारी कर रहे हैं या ऐसे किसी exam की तयारी कर रहे हैं जिस exam के बार directly आपको job लग जाएगी आप लोग अपने इस exam में 100% successful होंगे आपकी एक बहुत ही बहतरीन job लगेगी आपकी promotion हो जाएगी आपका जो भी सपना है अपने job के regard में वो पूरा होता हुआ इस महीने में नजर आ रहा है तो बस focus करके पढ़ाई कीज़ेगा अच्छा सा exam दीजे आपका ये exam जरूर clear होगा अप मैं उन लोगों को बताना चाहते हैं जो लोग competitive की तयारी कर रहे हैं या college में admission के लिए exam देने की कोशिश कर रहे हैं इस महीने में starting में आपको लगेगा नई चीज़े ठीक नहीं चल रही हैं शायद खुद के साथ ही आपके कुछ trust issues हो जाएं this contentment की energy से बाहर निकलना है आपको ये जो success आप बाहर ढूनने की कोशिश कर रहे हैं ये हासल तभी होगी जब महनत करेंगे और ये जो महनत आप जिस direction में कर रहे हैं वो direction सही नहीं है इस महीने में किसी को guide मानके उस person के according अपनी पढ़ाई कीजिएगा वो person जैसे आपको guide करते हैं आपके डिविशन टीचर हो सकते हैं आपके वैसे teacher हो सकते हैं आपके parent हो सकते हैं उसे guidance लीजिए उस सब्सक्राइब कीजिए अपने आप से यह trust issues हैं इन्हें resolve कीजिए और passionate होकर अगर पढ़ाई करेंगे तो कोई भी competitive आप इस महीने में crack कर पाएंगे आपको एक अच्छे से college में admission मिल सकती है ठीक है आपके सभी सपने साकार हो सकते हैं अब यह depend आपके उपर करता है कि आप अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं कि नहीं so I hope Sagittarius people आपको भी यह energy clear हो गई होगी so अब हम देखते हैं इस महीने में आपको क्या mode of action follow करना है जिससे कि आपकी energies are positive हो जाएं what should be your mode of action आपको क्या mode of action follow करना है जिससे कि आपकी energies are positive हो जाएं what should be your mode of action आपको क्या mode of action follow करना है जिससे कि आपकी energies are positive हो जाएं what should be your mode of action Sagittarius people तो पहला card यहाँ पर charity का card है The next card over here is Expect Miracles ka card है The next card is Lord Ganesh ka card है The next card is Magic Manifesting ka card है The next card is Earth Connection ka card है And Bottom of the deck पर Heart Awakening ka card है So Sagittarius people इस महीने में आपको Divine के साथ अपना गेहरा Connection बनाना है आपको Divine के साथ अपने आपको Connect करना है जो मांगेंगे वो मिलेगा लेकिन मन में श्रद्धा भाव होना बहुत जरूरी है इस महीने में Meditate जरूर कीजिएगा आपने Base Chakra पर भी Meditation जरूर कीजिएगा And आपको Tuesday और Sunday की जो मेरी Angelic Guidance पे मैं उपाये बताऊंगी जरूर फॉलो करने है Angelic Guidance मेरे दूसरे चानल Soul Divine Journey टारो पर आती है उस चानल का लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगा उस चानल पर मैं कुछ ऐसे वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चानलाइस करने में मदद करती है और मैं अपनी डेली Angelic Guidance रोज रात आट बजे उस चानल पर पोस्ट करती हूँ आप प्लीज उस चानल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीज़ेगा और वहाँ पर भी पेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा जिससे की वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशन्स मिलती रहें अगर डिवाइन की साथ गहरा कनेक्शन बनाएंगे तो जिन्दगी के अंदर जतने लॉसस आपने एक्सपीरियंस किये हैं उन लॉसस को रिकवर करने का आपको मौका मिलेगा मिरेकल्स जन्दगी के अंदर अपने आप होते हैं इस महीने में डिवाइन, स्पिरेड, एंजल्स आपको प्रोटेक्ट करते हुए नजर आ रहे हैं बस आपको अपने ठढ़ाय चक्रा और क्राउन चक्रा पर मेडिटेट करना है यहाँ पर लौट गनेश का कार्ण है इस महीने में आपके जीवन के जतने भी आपस्टेकल्स हैं वो रिमूफ होते हुए नजर आ रहे हैं महीने की शुरवात ही गनेश पुजा से होती हुई नजर आई है इस महीने आपके जीवन में गनेश जी आपके जीवन के सभी विगनों को दूर करने वाले हैं तो पूरे मंच में आपको गनेश जी की अरादना कतनी है गनेश जी के मूल मंत्रों का जाप करना है ओम गनगन पते नमा ओम गनेशा नमा का आपको जाप करना है एक माला, तीन माला, पांच माला, साथ माला अपने टाइम की अकॉर्डिंग अप जाप कर सकते हैं मॉर्निंग की टाइम पर करेंगे तो बहुत ही अच्छा है और वेटनेस डे की मेरी जो एंजलिक गाइडन्स है उसमें मैं जो भी उपाई बताऊंगी आपको वो जरूर फॉलो करने हैं तांकि आपकी लाइफ के अंदर से इल्यूजन्स भी रिमूफ हो जाएं और आपस्टेकल्स भी यहाँ पर मैजिक पेनिफेस्टिंग का कार्ड है आपके ड्रीम्स आपके विजन्स आपके गोल्स आपकी रियालिटी बन सकते हैं लेकर आपको सिरफ फोकस रहने की जरूरत है किसी भी इल्यूजन की एनर्जी में आपको एंटर नहीं करना है इस बात का ध्यान रखेगा और जितने जादा पॉजिटिविटी यूनिवर्स की तरफ को प्रोजेक्ट करेंगे उतनी ही पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आएगी ठीक है यहाँ पर अर्थ कनेक्शन का कार्ण है इस महीने में आपको ग्राउंडड रहना है आपको किसी के सामने भी अपनी इगो शो नहीं करनी है किसी को भी नीचा लिखाने की कोशिश नहीं करनी है इस बात का आपको ध्यान रखना है तो यह भी आपका mode of action है यहाँ पर heart awakening का card है आपको give and receive balance में करना है इसलिए आपको अपने heart chakra को इस महीने में open करना है ताकि divine की तरफ से जो भी आपको blessings मिले आप heart chakra पर उसे receive कर पाए So I hope आपको mode of action clear हो गया होगा और angelic guidance में से Tuesday, Wednesday और Sunday की angelic guidance के जो भी मैं उपाए बताऊंगी वो आपको जरूर follow करने है जिससे की आपकी energies और boost होंगी So अब हम देखते है Sagittarius people इस महीने divine आपको क्या blessings देना चाहते है क्या messages देना चाहते है Let's see that Divine आपको क्या messages देना चाहते है क्या blessings देना चाहते है इस महीने के लिए Let's see क्या messages है क्या blessing है divine की तो पहला card यहाँ पर fogged in का card है The next card over here is reaching your destination का card है The next card is desert passage का card है The next is impasse का card है The next card is begin now का card है And bottom of the deck पर in the flow का card है तो divine आपसे यह कहना चाहते है Sagittarius people कि अभी आपको कुछ भी clear शाय नजर नहीं आ रहा है आपको ऐसा लग रहा है दुन्द चाही हुई है तो slow चलिए अपना वक लीजिए यह दुन्द चटने ही वाली है इश्वर आपसे यह कहना चाहते हैं कि आपको नहीं पता है आपको कही न कहीं trust issues भी हो रहे हैं कि पता नहीं यह रास्ता आपको कौन से दिशा में लेकर जाएगा पता नहीं जीवन में कुछ अच्छा होगा भी कि नहीं होगा लेकिन इश्वर आपसे यह कहना चाहते हैं कि विश्वास रखिए डिवाइन ने हर एक चीज़ को प्लान किया हुआ है और आप जिस भी रास्ते पर चल रहे हैं वो डिवाइन प्लान के अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं तो घबराने की जरूरत नहीं है अगर इसी रास्ते पर आगे की और आप बढ़ते जाएंगे तो आप वहाँ पहुंच जाएंगे जहां डिवाइन आपको देखना चाहते हैं डिवाइन आपसे यह कहना चाहते हैं इस महीने में अपनी एनर्जी उसको बहुत अच्छे से चनलाई कीजीएगा जितना जाद आप इस महीने में पॉजटिव रहेंगे उतनी ही पॉजटिविटि युनिवर्स की तरफ से भी आपकी तरफ को आएगी सो अपनी positivity को maintain रखेगा और negative आपको बिल्कुल भी नहीं होना है अपने जीवन में खुशियों की तरफ इस महीने में आपको पहला कदम रखने का मौका मिलेगा सो अपनी खुशियों की तरफ को बढ़ते जाहिए आभी बहुत खुशियां आपके जीवन में आनी बाकी है सब को smooth चल रहा है किसी भी चीज को लेकर घबराने की ज़रूरत नहीं है जो चीज जैसे होनी चाहिए वो उसी तरह से हो रही है सो आपको अपने आपको किसी भी चीज के लिए स्ट्रेस करने की ज़रूरत नहीं है ये blessings ये messages है विवाई हूं की तरफ से आपके लिए So I hope Sagittarius people आपको मेरी reading पसंद आई हो नीचे मुझे comment section में ज़रूर बताईएगा ये reading आपको कैसी लगी वीडियो पसंद आई है तो like करना मत भूलिएगा अपने near and dear ones के साथ share ज़रूर कीज़ेगा हो सकता है किसी को अपनी life को लेकर कुछ clarity मिल सके So do share my video also अगर आप मेरी reading से influenced है और किसी personalized problem का solution मुझसे चाहते है तो आप अपनी personalized reading मेरे साथ book कर सकते है ये booking आप मेरे whatsapp के थूँ या फिर मेरी email id के थूँ कर सकते है मेरा whatsapp number और email id स्क्रीन पर flash होने जिल लोगों ने अभी तक मेरे चानल को subscribe नहीं किया है आप please मेरे चानल को subscribe कर लीजे और bell icon को press करना मत भूलिएगा जिससे कि आपको नएने videos की notification मिलती रहे मेरा एक और चानल भी है Soul Divine Journey Tarot लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगा उस चानल पर मैं कुछ ऐसी videos पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी life को channelize करने में मदद करती है और मैं अपनी daily angelic guidance रोज रात 8 बजे उस चानल पर पोस्ट करती हूँ आप प्लीज उस चानल को भी subscribe जरूर कर लीजे और वहाँ पर भी bell icon को प्रेस करना मत भूलिएगा जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी notifications मिलती रहे मेरा एक और चानल भी है Soul Mystic Tarot उस चानल पर मैं आपके partner की current feelings उनकी तरफ से अनकहे जज़बात आपके लिए उनकी तरफ से love letter reading yes or no pendulum readings ऐसी सभी readings मैं उस चानल पर पोस्ट करती हूँ आप लीज उस चानल को भी subscribe जरूर कर लीजे और वहाँ पर भी bell icon को प्रेस करना मत भूलिएगा जिससे की वहाँ के लिए भी आपको सभी notifications मिलती रहे उस चानल का link भी आपको नीचे description box में मिल जाएगा so thanks for watching see you soon